तो दोस्तों आपका स्वागत है फिर दुबारा WWE 2K17 Universe Mode में I hope कि आपको आज के एपिसोड में मजाएगा फॉर मोर फटा फट लाइक करना ना भूलिए सब्सक्राइब करो अगर आप लोगों ने नहीं किया शेर करो अपने दोस्तों के साथ जैसे कि आप लोगोंने पिछले एपिसोड में देखा कि रॉपे मचा तहल का क्या धमाकेदार मैश था Evolution vs. Shield तो ज़रूर देखिए आप लोग क्लिक करके उसको दुबारा देख सकते हैं अब चलते हैं आज के एपिसोड की तरफ आज हम जा रहे हैं स्माकडाउन की और लेकिन आज स्माकडाउन भी कोई कसर ने चोड़ने वाला सबसे पहले आप लोगों की वोटिंग के वजे से 84% वोट्स मिले हैं ब्रे वायट को कमाल कर दिया आप लोगोंने आगे बढ़ेंगे आप लोगोंने अपनी वोटिंग से जिताया है Brothers of Destruction with 74% वोट्स तो हम लोग लेने वाले Undertaker Kane लेट्स गो तो प्रोमो जिन लोगोंने काफी गुसा रखे मैचेस के बीच में Miz और John Cena का पंगा चल रहा था अच्छा लेकिन इंटरॉप्शन हुआ John Cena का वहाँ से अच्छा इसका पंगा डैनियल ब्राइन के साथ चला है ओ हो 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 इसमें भी इंटरॉप्शन और डैनियल ब्राइन जीता वह से इंटरॉप्शन को आज का मैच हमारा सबसे पहले एक नॉर्मल वान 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 तो ये दोनों सूपर स्टार्स आर लुकिंग फॉर बिग पुश इस स्माग डाउन पे तो सबसे पहले रिंग के तरफ बढ़ेगा अलबर्टो जेल रियो दी प्राइड ओफ मेक्सिको रिपा अड ये बंदे की सम्मेशन मूव दी आम बार बहुत ही खतरनाग एक बार लग जाए तो तोड़ना मुश्किल देन अपना खौफ फिलाने अपना काला जादू फिलाने आ गया है यहां पे ब्रेव ओएट दी इटर ओप दी वर्ल्ड क्या आज डॉमिनेट कर पाएगा अलबर्टो डेल रियो को हम भी रेडी एंड ये भजी गंटी ओन स्मैक डाउन हमारा सबसे पहला मैच आज का एंड दोनोर ब्रेस्टर्स भाग एक दूसरी की तरफ अलबर्टो डेल्रियो विद अपर हैंड घुमा दिया उसने गर्दन नेक ब्रेकर के साथ स्टार्ट किया उसने लेकिन ब्रेव ओएट रेडी विद इनिवर्सल सीधा पेट में मुक्का यह पढ़ा एक और दो घुसंड इसको लिए और उठा लिया डबल हैंड पटकी विल्कुल चोक स्लाम को कनवर्ट कर दिया एक पटकी में वाट अ पावर्फुल मूव वहाँ पे रिंग के बीच में पकड़ लिया है यह उठाया एड गट पस्टर अलबर्टो डेल रियो पे लगातार यहाँ पे एक से बढ़कर प्रेक मूव्स कहर मचाया जा रहा है उसके उपपर कोड रिवर्सल यहां पे उल्टा मेक्सिको का प्राइड ओडबल स्टॉर्म के साथ कूद्या सीधा पेट पे ब्रेवाइट के जल्रियो प्रेशर डानने की कोशिश में काफी सटीक मूव्स उसके तरफ से एन उत्ते ही फिर बारा ब्रे को पकड़ा आयरिश वेप लेकिन ब्रे रेडी था निकला उसके होल में से उस तरह फेका उसको फाक ते में उसको प्राइड प्राइड तरफ आया है काफी जल्दी हमें मोमेंटम गें करना पड़ेगा गटबस्टर से लगा दिये उसकी वाट पेट फोलने की कोशिश उसकी बुल को बुली तरह से एंड पटक दिया ब्रे वायट को पावरफुल मूव्स एंड ये पड़ा ड्रॉपकिक सीधा कनपटी पे ब्रे वायट रिंग से बाहर थोड़ा सा अपने आपको रिकवर करने की कोशिश में टॉंट मारा उसने अलबार्टो डेल रियोस को फॉलो करते वे बहुत बड़ी गल्टी कर दी उसने लेकिन रिंग के बाहर ये फाइट और भी महंगी पड़ सकती है उस्ट्रेट इंटू बारिकेड फिर उठाया एंड पीछे की तरह पटका पावर देखिय ब्रेव वाइट की हाथों में सुपर्ब ये घुमा दिया गट्रेंग सुफलेक्स इसी के साथ सिगनेचर मूव आचुका है वाइट के पास क्या यही पर यह मैच खतम हो पाएगा विल दिस बी इनफ डेल रियोस क्या सर्वाइफ कर पाएगा इस मूव को सबसे पहले दोस इसको रिंग के बीच में लिया एक और सूपर पटकी एंड सिगनेचर मूव हमारे पास रेडी है हेर वी गो ब्रेव वाइट भागा है कम जी सेंट ओन पूम वाट कैनन बॉल सीधा उसके पेट पे एंड चार्ज पिनिशर लगा दिया है हेर वी गो वाइट इस लोकिंग इस पाइडर वॉक दी सिस्टर अबिगेल ये सिस्टर की आतमा इसमें चड़ जाती है भूतिया तरीके से मानने की कोशिश ये पकड़ी उसकी गर्दन ले चुमी सिस्टर अबिगेल करनेक्स एंड सीधा फिन में डाला डेल रियो को हताश वान टू त्री लेकिन नहीं डे डॉमिनेट करता हूँ इस मैच को टॉंट पर टॉंट उसकी तरफ से अलबर्टो डेल रियो अपने जगा से हिल तक नहीं पा रहा है उसके लिए काफी टाफ होता जा रहा है ये मैच रिवर्सल उसकी तरफ से उसीधा सर के पीछे मान जामन सुपलेक्स देने की कोशिश थ आज तो डेल रियो का जीना मुश्किल कर दिया है ये देखो एक और कैनन बॉल उड़ते वे गया ब्रेवाइट उसकी तरफ फिनिशिंग मूव आ चुका है हमारे पास अलबर्टो डेल रियो की हालत और ज्यादा खराब होते जा रही है लटका इसको रोप लटका दे मुक का इसको दे मुक का बीच में खीचा गोइंग फर ए पंप हैंडल सुपलेक्स पूम सुपर्ब मैं सुपर्ब डेल रियो कमबैक मार पाएगा आई डोंट थिंग सो ऐसा डॉमिनेशन लेकिन एक कोली पड़ी मूव पे हमारे एंड पूरा मैच पलट दिया उसने उसने उसन पटकी मैन अराम से खीच लिया उसको दूसरी तरह वाइट हर चीज के साथ रेड़ी है उसे एक और मुक का दिया उसने सिगनेचर मूव लगाने की कोशिश यहाँ पे शायद लेकिन वाइट विद दी रिवर्सल पीच आसमान में उसको मीचे दे मारा उसका मूव पटक के एक और सिगनेचर मूव आचुका है रिवर्सल उस तरह इसे घसीट लिया घसीट लिया एक बार उसने अपना समिशन मूव देना स्टार्ट किया तो हमारी वाइट लग जाएगी गट बस्टर उसकी तरफ से लेकिन सिगनेचर मूव यहाँ पे उसूपर किक बिलकुल कोने इसने सीधा मूपर वार किया उसने अब हमारी यहाँ पे शायद वाइट लग जाए फिनिशिंग ऋड़े गए उसके पास क्या वो अम बार लगा पाएगा क्या वो इस मैच को यही फिनिश कर पाएगा आम बार में पकड़ लिया उसने लेकिन रोब्रेक ने हमें बचा लि यहां पर, come back move उसका पूरा वेस्ट वा लेकिन, reversal, Wyatt ready with the reversal, पकड़ लिया उसको नहीं पर, एक finishing move हमारे पास अभी भी है, एक और यहां पर sister Abigail, number two, let you meet, बहुत हुआ तेरा, Del Rio को यहीं पे चित किया, रिंग के बीच में लिटा दिया है, let's go into the pin, one, two, three, in the end, Wyatt के लिए एक आसा win मेरे ख्याल से, Del Rio, जाता हो अर रिंग से बाहर, काफी अच्छी fight दी, उसने, submission moves से बजगे हम लोग, दोस्ती का हाथ बढ़ा है, यहां पर वाइट ने, लेकिन Del Rio, इसको, मना कर दिया, हाथ मिलाने से, what, disrespect, छोडू मनी, तो अगली बार summer slam पे हमारा सबसे पहला मैच होग गोल्बर्ग वर्सेस जॉन सिना फोडी वर्ल्ड हेवीवेड चैंपिंशिप इन वन-on-one नॉर्मल माच, आई बटन पे वोट करिये हमें किसको लेना चाहिए इन दोनों से, and आपका फिनॉमिनल सपोर्ट, विद फिनॉमिनल एजे स्थार्स, रिंग की तरफ बढ़ता हु यह दना दर मानना स्टार्ट किया किसी ने, तो अब रेंग की तरह बढ़ रहा है, डॉल्ग जिगलर, मिस्टर शोओ, यह काफी सही मैच होने वाला है, स्टील केज नीच आ चुका है, दोनों रेसलर्स रेडी हैं, दोनों ही बहुत ही फूर्दीले, and यह स्टार्ट हुआ ह हमारा मैच, AJ Styles, रिवर्सल खाता हुआ, सीधा उसने स्पाइन बस्टर में डाला, यह पड़े मुक्के, दो दो शोट पड़े बड़े, लेकिन AJ Styles, पिटा सीधा स्टील केज में उसका मुव पड़ा, वोटर रिवर्सल बाई डॉप जिगलर, वो कंट्रोल लेने नहीं दे AJ Styles को शुरुआत से प्रेशर डानने की कोशिश हैं सीधा लात्ते बार, तांग तोड़ो बंदे की, एंड उसको चड़ने में उतनी ही मुश्किल, स्दे धनादन, स्दे धनादन मार नहीं अहां चालू किया है, डॉप जिगलर इन प्रॉब्लम नाउ, AJ Styles टेकिंग दी अप खड़ जाए बंदे की, एंड फुल प्रेशर डालते वे, ओहो, गर्दन पे लॉक, एंड हैंड स्टैंग के साथ और ज्यादा प्रेशर डाला उसने गर्दन पे, गोस्तुजी टॉप रोप, अभी से हाई फ्लाइंग मूव, लेकिन पूरा अटैक में, AJ Styles बिल्कुल रेड अल्मोस इंटू अनेक ब्रेकर, गर्दन तोड़ते वे इसकी वहीं पे, फिर उठाया एक और मूव के ले, लेकिन डॉल्फ बहुत ही शातिर, दोनों के दोनों बहुत ही तेज तरार, ये मानने की कोशिश, लेकिन एक और स्पाइन बस्टर रिवर्सल, इस बार डॉल्फ इस बार निकलने की कोशिश कर रहा है, बहुत चालाकी से, बहुत सी फूर्ती से वो चड़ गया, स्टीर केज पे, एजे स्टायल्स रिकवर करने की कोशिश, एक और स्टेप लिया है, उसने, एजे स्टायल्स सम्हाँ रिकवर्स एंड खीच लिया है उसको नीचे, वाट फॉल, जितना उपर चड़ोगे, उतना ही जादा नीचे गिरोगे, एंड उतना ही डामेज, फ्रॉक स्टायश मारा यहां पर, एजे स्टायल्स अभी और डामेज करने की कोशिश कर रहा है, उससे पहले वो बाहर निकलने की सोचे भी इस रिंग से, एजे स्टायल्स इन फ स्कूप स्लाम के लिए, रिवर्सल बाई डॉल्फ एंड सीधा टांग पे वार अगें, एक और रिवर्सल एजे की तरफ से, दोनों एक दूसरे को ऐसे काउंटर कर रहे है, स्कूप स्लाम में बदला, अब हम लोग चले टॉप रोप पे, एंड हैंड एजे स्टायल्स कोशिश की वो शायद चड़ ही ना पाए, एजे स्टायल्स डॉमेट करता हुए इस मैच को, फिनिशिंग मूव आ चुका है हमारे पास, क्या हम इस मैच को यही पर खतम कर सकते हैं, येस, ही गोस पॉर इट, इफिनॉमेनल, स्टायल्स क्लैश, दोनों हाथ पाउं सब कोई बंदे के बास डिफेंस करने का चकर ही नहीं, वो अपने आपको बचा ही नहीं सकता, बिल्कुल कोने में डाला यहां पे, बिल्कुल स्टील गेट के पास, और उपर पकड़ लिया, गोइंग फॉर इट, बूम, वाट ठाउने दो डीडीटी, सुपर्ब एटक, एक के बाद एक मूवज आये जा रहे हैं यहां से, तूड, वाट अ सुपलेक्स, एजे स्टाइल्स अगें अन दी टॉप रोप, फिर दुबारा डाइफ करने की सोच रहा है वो, फ्रॉक स्प्लैश लगाने की कोशिश लेकिन पूरा टैक मेस, अभी तो बहुत रिवर्सल थे हम में लाद मारी उसने, एंड पूम, घूमते वे, दे चक कर क्लोज लाइन, डॉल्फ के पास सिगनेचर मूव आ चुका है, अब हमें थोड़ा बच के रहना पड़ेगा, हम चाहे तो पिन करके भी इस मैच को यहीं पे खतम कर सकते हैं, थोड़े और टॉण्स यहां पे, हाइब हाई, हाट स्टॉपर, एल्बो ड्रॉप्स, लगातार धे धनादन, एक के बाद एक, एजे स्टाइस के लिए, नो मौका यहां पे, खतरनाक एल्बो ड्रॉप्स है, एंड रुखने का कोई नाम नहीं, यह ने रुखेगा, लेकिन हमारा दिल जरूर रुख जाएग उसने पूम बैकट्रॉप में, एजे स्टाइल्स इन अलॉट अफ ट्रॉबल, अगर वो फिनिशिंग मूव खाता है, तो शायद उसके लिए मैच यही फिनिश हो जाए, एंड वो खा गया, खा गया वो, शो आफ करते वे, बिल्कुल, वान, टू, पच्छे, काउंट हमें बिल्कुल नहीं सुनाए दे रहे, लेकिन एजे स्टाइल्स सम्हाव उस स्पिन से बहर निकलता हुआ, भाई, बहुत बहरी पड़ जाएगा हमें यह मूव खाना, टॉप प्रोप पे वेट करता हुआ हमारा, वापिस उतर गया, डॉफ थोड़ा खुद कन्फ्यूज है, एजे स्टाइल्स रिकवर करने की कोशिश में, यह मारा एल्बो, उड के क्लोज लाइन मारने की कोशिश, लेकिन पूरा मूव हमारा वेस्ट हुआ, डॉफ न एसी का फादा उठाया, विद पिक पैक ट्रॉप, एक और एल्बो यहां पे, कितने एल्बो मार चुका है यह एजे स्टाइल्स खत्रे में, कुछ तो कर, कुछ तो कर, कि यह मैच पलट जाए बिलकुल, रिवर्सल्स का वेट करना पड़ेगा हमें, तब तक ही यह पिटाई चलते रहेगी हमारी, उतना ही खतरनाक हुट जा रहे यह बंदा, एजे स्टाइल्स रिवर्सल्स दाट, पास उठने की कोशिश कर रहे हमारे अगेंज उठने की कोशिश, फिनिशिंग मूव रिवर्सल कर दिया है इस बंदे ने, फिनिशिंग मूव, स्टाइल्स क्लाश छीन लिया उसने, बहुत ही सही मूव यहाँ पे, बंदे को बिलकुल डाउन कर दिया है, टॉप रोप की इस मैच को यही सुलाना पड़ेगा, वाट, स्टाइल्स की गर्दन पर पड़ा है उसके टांग, एंड यह थिंक, यह थिंक यह था मौगा वागा इस स्केट से बाहर निकलने का, फटा फट एजे साइज चड़ता वाँ बहार, और मोस्ट तु दी टॉप, विलकुल पहुंच गया, डॉल्स रिकावर नहीं कर पाया इतनी जल्दी, एन एजे स्टाइल्स अन दी आउट साइड, एन अब बस नीचे पहुंच नहीं बाकी है, एन वी हाव एजे स्टाइल्स उस मौके का फाइदा उठाते हुए, फटा फट केज से बाहर निकला, तो विनर बह स्लाम में है एक फेटल फोवे टेबल मैच जिसमें मेज अपना टाइटल डिफेंट कर रहा है अगेंस्ट ब्रेव वाइड, डॉफ जिगलर, एन एजे स्टाइल्स, हमें किसको लेना चाहिए, इन चारों में से आई बटन पर वोड करिये दोस्तों, फटा फट, एन आज ए यह था खौफ इस WWE में, बिल्कुल अपने क्लासिक आउट्पिट में, क्लासिक अंडर्थेकर, देद मैंस वाकिंग अगें, और उसका पार्टनर और कोई नहीं, उसी का भाई, खेंडी बिग रेड मशीन, आपके शोले चारों तरफ से और यह दोनों मिलके बनाते, यह लंदे, यह, जॉन सीना, एंड दैनियल ब्रायन, सबसे पहले रिंग की तरफ वड़ेगा, दैनिल ब्रायन, Mr. Yes, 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 दैनिल ब्रायन पूरे एंक्राउट को Yes, Yes, करते वे रिंग में, पहुँच गये, क्या अज आज हारेगा तू? Yes, Then we have the WWE Champion, Mr. Hustle, Loyalty, Respect, एंड यह बड़े का रिंग की तरफ तो चार बड़े सूपरस्टार्स एक साथ रिंग के अंदर in this tag elimination match Undertaker यहां से स्टार्ट करता हुआ, Brothers of Destruction के लिए यहां से Daniel Bryan एंड यह स्टार्ट वावर माच पंपंपंपंपंड तंटी बात चुकी है Undertaker with a big bull, Daniel Bryan को वहीं काड दिया उसने शुरुआती मूव बहुत ही तकड़ा, एंड डैनियल ब्राइन का reverse हाथ पाउंड तोड़ने के पिछे पड़ गया है, यही इनकी strategy है लंबे लोगों के हाथ पाउंड तोड़ो उनको थोड़ा सा difficult कर दो उनके लिए हैंडिकाप कर दो यह match बूम, solid hit यहां पे Undertaker की तरफ से उल्टा किया यहां पे Daniel ने, लेकिन job breaker Undertaker की तरफ से ले भई, अपर कट एंड डैनियल ब्राइन वहीं पे चिट लेकिन डैनियल ब्राइन उतना ही फुर्तीला उसके अगेंस एक और मुक्का पड़ा, Undertaker उसको मौकी का फाइदा उठाने नहीं देगा नेक ब्रेकर में बदल दिया लेकिन डैनियल ने Undertaker थोड़ी सी प्रॉब्लम में उसको रिंग के बीच में पकड़ डिया है Undertaker पिट और डैमेज रिंग के बाहर गोज़ फॉड़ा स्प्रिंग बोर्ड मूव एंड वाट अ स्प्रिंग बोर्ड फॉप्स फ्लैश एन अंडर्टेकर हिल नीर अपनी जगह से डैनियल ब्राइन अभी भी अंदरा के हमें लात माने की कोशिश ने जॉण सीन अट को टैक कर दिया है उसने एन अंडर्टेकर थोड़ा सा पिटता हुआ दोनों से घसीट लिया रिंग के बीच में जॉण सीना ने गोज़ फॉर अपन आइथिंग येस ही डाज वान पचे भाई अभी तो अंडर्टेकर के फास काफी जान बागी है केन थोड़ा ज़ादा उतावला होता हुआ हमारे से रिवर्सल सारे मिस हो रहे है पूम एक और हेट ओन दी फोर हैड अन अंडर्टेकर थोड़ा सा हिल गया है वहाँ पे गोस फॉर आब बार अभी से सम्मिशन मूव यहाँ पे जॉन सीना तोड़ देगा भई हाथ पाउ हमारे प्रेशर कफी जादा अंडर्टेकर के उपर अभी से लेकिन रिवर्सल करने का मौका मिला हमें लेग हुसा मेरा हाथ तोड़ने की कोशिश अंडर्टेकर अब गुस्से में दो मुके दिये जॉन सीना को उठाया स्कूप स्लाम लेकिन इन्टु दे गट पस्टर पेट वेट सब एक साथ कर देगा अंडर्टेकर तुम्हारा उठा लिया फुल पावर के साथ उठाया अंडर्टेकर ने पॉल अवे स्लाम के साथ जॉन सीना गया उड़ते वे पीछे ब्रदर्ज अफ डिस्ट्रक्शन कोई मामूली बात नहीं ऐसे बड़े खतरनाक टैग टीम सरपड़ा जॉन सीना का उसी के टरन बकल पे हम पे रिवसल मानने की कोशिश डबल टीम मूव यहाँ पे तब बिग रेग मशीन केन अंदर आ चुक है दोनों भाईयों ने आरिश विप दिया और पटक दिया पीछे की तरफ सर के बल वो भी यह पड़ी लाद केन की पिलकुल गुसे में आया आग बबूला और जॉन सीना सब कुछ उल्टा करते हुए लेकिन यह ले हमें भी आती है पटकी सीना लेमुफ का उठाने की कोशिश लेकिन सीना नेवर गेवज अप फाइट बाक बूम जोब रेकर इस तरफ से दोनों एक दूसरे का मूव कैंसल करे जा रहे हर एक मूव कैंसल हुआ है यहाँ पे लेकिन यह पड़ा गट्रेंड सुपलेक्स घसीक लिया सीना ने फिर दुबारा रिंग के बीच में घसीचा गोइंग फॉर इस सिगनेचर मूव दी फाइब नकल शफल लेकिन वाट अ रिवरसल बाई केंड पूरा मैच पल्टा उसमें वहाँ पे सिगनेचर मूव आ चुका है उसके पास सीना की चैंक्स चालो तरफ से आरी होगी लेकिन सिगनेचर मूव यहाँ पे केंड की तरफ से साइड वॉप स्लैम के साथ जॉन सीना को एक तरफ किया सीना यहाँ पे बिल्कुल चित कंट्रोल ब्रदर्स ऑफ ट्रिस्ट्रक्शन के पास कोने में ले जाएंगे हम इसको डबल टीम मूव एक और बार लेकिन इस बार काउंटर किया सीना ने एक और एलबोस के मूव पे बड़ा हाथ पड़ा सीना को हराना वैसी बहुत मुश्किल होने वाला है लेकिन जब तक हम लोग अपने कोने में रखेंगे चांस है हमा मादिया केन ड्राग्स हम अराउंड इंटो दा चोग स्लाम वाट बिग चोग स्लाम वान तू लेकिन डैनिल ब्राइन अंदर आता हुआ बहुत शातिर यहां पर अपने भाइक को पचा लिया है भाइक को तो नहीं अपने जो भी लगता उसका केन ने उसकी टांग पकड़ इस बंदे की रेजिलेंसी किसी से भी कम नहीं वाट फावर बॉम उसके पास निंग नेचर मूव इस बार क्या वो फाइब नेकल शफल लगा पाएगा यह सीना पूम के नेक सीधा मूपे मुख कपड़ा लेकिन केन उतना ही गुस्से में उपर उठाओ ओ जहाट चाटा मा अर्दियस में सीना इन कंट्रोल मुमेंटम दूसरी तरफ चला गया है पूरे मैच का ओप्स ही इस लुपिंग दू फिनिश देस क्या हम यह खा जाएंगे प्लीज नहीं वाट रिवर्सल के ने पूरा एटिटूड अज्मेंट उपर ही पलट डाला अपना वेट यूज कर वहाँ पर कोने मिले जाएंगे अंडटेकर बहुत जादा उतावला हो रहा है यह दिया उसने ठाग अंडटेकर एंड के यहां पर अटक करते हुए डबल अक्स हैंडल अंडटेकर ने रिंग के अंदर आते इस यह दिया एक और गटबस्टर कमर तोड डाली हमने कमर तोड परफॉमेंस ले भाई जे मुपके सीना का सरफार दिया है हमने उसको अभी तक टैग नहीं करने दिया है डैनिल ब्राइन को टैग मत करने दो बस तब तक ये को और खा तक सिगनेचर मूब अब अंडर्टेकर के पास इस गुड पूरा कंट्रोल अब हमारे अंडर है केन काफ वही से मूव ये अच्छा मौका था और जोन सीना भागा इदर से उसको पता था उसकी हालत काफी खड़ाब हो रही है डैनिल ब्राइन को अंदर भेजा ही गोस पॉर दी पेन वान अंडर्टेकर को पिन करो गे इतना आसान नहीं इतना आसान नहीं लात मानी की कोशिश रोप पे टाइट रोप एंड भूम अंडर्टेकर इस लुकिंग फॉर एट कम ओर दी चोक स्लाब इस रेड़ी बंदा खड़ा हो चुक है एंड डैनिल ब्राइन पे दी टूमस्टों फाइल ड्राइबर पूम सूपर मूव आदमी का सरु खड़ जाए सीधा पिन में डाल टू लेकिन डैनिल ब्राइन केक्स आउट दोनों के दोनों इतने रेजिलेंट है हमें उनको हराना मुश्किल हो जाएगा कम ओन अभी तक कोई eliminations नहीं देखे हमने अपने कोने में रखो अरे यार डबल टी मूव करना इतना मुश्किल कर दियें लोगोंने क्यों फिर कोने में फेका क्या इस बार केनेक्ट हो का नहीं अगेन रिवर्स डैनियल ब्राइन हमें उठा के पटकने की कोशिश में था लेकिन वाटर नेक्ट रेकर पूरी इसकी गेम पलट डाली हमने एक डबल टी मूव करने के लिए इतना पापड़ बेलना पड़ रहा हमें तीसरी बार ट्राइ कर रहे हैं तीसरी बार रिवर्स वाव अब इस बार उसने हमें उठा लिया दे मुख का मूपे ओम जी मोमें लगा दिया है उसने इस बार आउटसाइड सूपर फ्लैक्स अंडर्टेकर को बहुती बड़ा डामेज बहुती बड़ा बूफ रॉम दी टॉप टोप वट रिस्क टेगन बाई डानियल ब्राइन उसको पता है ऐसे भूतों को हराना है ब्रदर्स अब दिस्रक्शन को हराना है तो ओम जी मोमें लगाने ही पड़ेंगे अंडर्टेकर बहुती खराब हालत में क्या दुबारा सिंग्नेचर मूव लगा पाएगा इस पर भागते बहा है उसका फ्लाइंग क्लोज लाइन वहां से लगा फिनिशिंग मूव रेडी हमारे पास लेट्स गो डैनियल ब्राइन को टॉंट किया उसको पता नहीं वह कहां पे चोक स्लाइम के लिए रेडी डैनियल ब्राइन पे चोक स्लाइम लग गया वट फोर्स अल्मोस साथ फोट उपल से नीचे गोईंग फोर दा फेन वान टू थी एन इसी के साथ पहला इलिमिनेशन डैनियल ब्राइन हैस बिन इलिमिनेट जॉन स जीना की भी इतनी जादा वाट लगी हुए उसका सर हम पहली फार चुके कें फिर दुबारा वहां पे बिल्कुल कॉंशिसनेस खो चुका अपनी वह सर घुम गुरा है उसका बिल्कुल सीना इसी बात का फैड़ा हुथा आते हुए हमने बहुत टाइब बेस कर गया उधर अभी अब टाइब लगी हुए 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 नगालो लगा उसके पास इसनेचर अपनेचर मूवग हुए उप उपर धी नकल शफल पूरी फाइड कोशिश करेगा जून सीना कभी नहीं हार बालाग पैला अपनेगा जाहे वो तर लग उचल लगा उसके लाद सुपब मुव मैं गोईंग फॉर दी अटिटुट अजेस्मेंट के इस बार करेक्ट कर पाएगा विद अंडर्टेकर यह सीधा पिन में डाला हमें वान टू रेजिलेंसी यूज करते हैं अडर्टेकर बहुत ही अच्छा रिवर्सल जॉन सिना के पास अब कोई चारा नहीं पिटने के सभाई और कोई चारा नहीं कम ओन केन थोड़ा होश में रहे ज्यादा मुंडी मत घुमा अपनी कोने मिले गे उसको एक और डबल टीम मूव के लिए येस इस बार वो टैक कर पाए और दोनों एक साथ काम करते वे पकड़ लिया उसको सीना ने लेकिन रिवर्सल माल दिया केन पे उठाने की फुल कोशिश क्या हो रहा है यहाँ पे रेफरी बीच में आ गया पूम हमें कोने में फिका अब यह सारे मूव कोने में मार रहा है खतरनाक मूवज के ले जा रहा है वो सूपर सूपर मूवज के ले जा रहा है वो रिवर्सल करना उतना ही जरूरी फ्रॉम दी टॉप रोप पटक दिया उसने गोईंग फॉर अ बैक ट्रॉप सूपर बैक ट्रॉप जॉन सीना की तरफ से आधी चोट खुद भिखाता हुआ उतना ही रिस्की उसके लिए भी था इंटु दे फेंड अगेंड वान टू अच्छा केन और अंडर्टेकर ऐसी फोर्स है कि वो खुद कभी न हार माने ले भई फिनिशिंग मूव अब हमारे पास है इस बार फिनिशिंग मूव लगा दिया है घुमा दिया सीना को अमने इंटु दे टूम्सटोन पाइल ड्राइवर लेकिन ये क्या पूरा टूम्सटोन पाइल ड्राइवर बदल दिया उसने केन को उल्टा उसने टूम्स्टोन में डाल दिया वाट अ सूपर्ब मुव बाई जॉन सीना आउट अफ नोवेर वो पावर उसका सेकेंड वेंड एंड इन्टू दा आटिटूड अज्टमेंट केन को बिलकुल कोने में वाट टू रेजिलेंसी यूज करनी पड़ी हमें केन भी एक तरह से बच्टा हुआ लेकिन दोनों भायों की अकेले ही वाट लगा रहा है जॉन सीना अमेजिंग फावर डैनिल ब्राइन उसका कोना छोड़ के चला गया है केन को भागना पड़ा यहां से बूम केन रिवर्सल और तेरी उल्टा ही दे दिया ऐसे तो केन पर ऐसे बड़े बड़े रिवर्सल कर रहा है अब मैं उसको बिल्कुल उल्टा नहीं कर सकता बाहरी फीटना स्टार्ट केन की वाट लग चुकी है शायद वो रिकवर भी ना कर पाए इस छोटे से सूपलेक से काउंट आउट स्टार्ट हो चुका है क्या पता काउंट आउट ही करा दे वो इतनी बुरी हालत में केन दे घूसे पे घूसा मास्क के नीचे ही मानने लगा उसको तो ही जौन सीना हमें बिल्कुल मौका नहीं दे रहा बिल्कुल रिलेंटलेस ओ वाच एलबो इस बार रिवर्सल अब हमारी तरफ से बिग बूट पड़ा सीना के मूपे काउंट आउट बिल्कुल कहां पहुंच गया सीना ओड दी रिवर्सल अभी भी फीट रहे हमें ओ बैस आप रिंग पोस्ट पे दे मारा उसने हमारा सर शायद उसको काउंट भी सुनाए नहीं दे रही नाइन काउंट आउट हो चुका है भाग अंदर खुद रिंग के बाहर है बच गया बच गया की हालत उतनी बुरी कर दिये इसने मार मार के जितना मुझे लग रहा था जॉन सीना खतम होने वाला है उतना ही फाइट करते जा रहा है वो फिनिशिंग मूव उसके पास है क्या वो कुछ कर पाएगा अभी भी अपनी चांस का वेट करता हुआ केन एक और अटिट्टूड अजिस्मन सर्वाइब नहीं कर पाएगा अब मुझे लग स्था रिवर्सल रिवर्सल येस अब ब्लडी गुड रिवर्सल इधर साइड़ोक स्लाम पूम इंटु दे सिंगनेचर केन का उसने रिवर्स किया केन का मुव रिवर्स किया तुने अब ले बेटा टूमस्टोन फाइल ड्राइवर इस बार जरूर कनेक्ट होगा बैंग केन ने भी अपना टूमस्टोन फाइल ड्राइवर दिया वान टू नहीं जॉन सिना डिनाइज केन यहाँ पे वाट रेजिलेंसी मैन कहां से आरी है इतनी ताकत इसके पास अब अब तो अंडर्टेकर की भी हालत खराब होगी वो खोड टैग नी करने के लिए रडी है सर घूम रहा है सबका अब तो इधर सबका सर घूम रहा है अबे नीचे चलागे अंडर्टेकर क्या करने है वाट अखेक सिना खत्रे में एन हमने टैग कर दिया इतलास अंडर्टेकर को फीनॉम खतम करने आगे इस मैच को जॉन सिना के अगेंस्ट यह पकड़ा उसने अरे भाई सिना कहां से आरी है ताकत कहां से आराई है सिनेशन में ताकत यह थेका उठा के फुल पाउर के साथ आलू की बोरी की तरह यहां से वाँ चलता हुआ रिवर्सल भाई जॉन सिना रिवर्सल कमोन मुझे भी उतना ही जरूरी रिवर्सल करना गोईं फॉर दिस सुपलेक्स लेकिन पूरा मुव रिवर्सल किया यहां पे भागते वे पेट पे लाट पड़ी सीना इन ड्रबल नाओ रिंग के बीच में स्कूप स्लाम लेपड़ी लाट यह दी एक और एन अंडर्टेकर फुल रेड़ी क्या इस बार सिगनेचर मूव लगेगा येस उसने लगा दिया ओल्ड स्कूल इस बार हाथ में आया जॉन सीना हे कम जी ठाइड रोप वाक एंड उतने सटीक तरीके से उसके पर कूद है हम लोग अब बन्दा बेलकुल फिनिश अंडर्टेकर रेड़ी विद फिनिशिंग मूव उसका खुद का स्टैम्ना चला गया है एर वी गो जॉन सीना इन ट्रबल अगें एंड पूम वट अ फाय द्राइवर दोनों की हालत इतनी बुरी हो चुकी है अंडर्टेकर एक तरफ हो गया मारते उसको गोस्वर्दी पिन सम्हाव एक हाथ रखा 1 2 impossible how is this man surviving this how is he doing this undertaker को समझना जारा ken को समझना जारा मुझे समझ नहीं जारा फुल फाइट देने की कोशिश फॉल अवे स्लाइम नहीं गोमा के मुपत को टैक कर वक्स दागे और डॉबल टीम मुव शाए इसको खतमकर डाले ये डबल टीम मूँव शायद इसको खतम गड़ डाले गो सिदी टॉप रोप एक्स हैंडल केन भागते वे आया लेकिन पूरा मूँव रिवर्सल उटर पैक्ट्रॉप सीना के पास एक और फिलिशिंग मूँव टॉन करता हुआ हमारे उपर वो दिखा रहा है कि हैंडी कैप में भी उसके पास ये उपरी हाथ है लेफ इधूसा दो घूसे बिल्कुल पोने में पूरा रिवर्सल किया उसने ये चीज ये पढ़ा एक और रिवर्सल हमारी तरफ से भागते विया है केन पूरा शॉट मिस उसके इंपर ये पड़ी लाद पेट पे केन थक चुका है भाई मैं थक चुका हूं बोलते बोलते जॉन सीना पटक दिया पीछे केन के पास आगया सिगनेचर मूव इस माइट बी एट उठा के दे दे उठा के दे सीना ने पूरा मूव उल्टा कर दिया वाट इस हापनिंग एक और बार अलबो ड्रॉप फिनिशिंग मूव से पहले ही गोस्पादी पेन वान बचा केन बहुत ही लखी किक था वो वहां से अटिटूड अज़स्मेंट के लिए रेडी हो चुक है टॉंट करता हुआ केन के ऊपर वो क्या केन इसको फिनिश कर पाएगा एक और बार अटिटूड अज़स्मेंट हमने रिवसल किया इस बार बूम पड़ी मूव पे लाथ फिनिशिंग मूव आचुक है हमारे पास बिग मिस्टेक बाइ सीना इंटू दा चोक स्लाम घसीट लिया बिलकुल रिंग के बीच में और फुल पावर के साथ फुल पावर के साथ वही बेगार दिया उसको वान तू त्री इंटू कीव विन फर थी ब्रदर्स ब्रॉद्रक्शन अट लास लेकिन क्या आपड इस सीना ने दोनों को ऐसी दी आपरिज देग करना बड़ा हुंको हराने के ले किले लेकिन ये ब्रदर्स ब्रद्रक्शन बहत ही जादा खतर्मा सब्सक्राइब एक सिख्समेन एलिमिनेशन चेम्बर जहां पर केविन ओवेंस अपना डिफेंड करेगा ताइटल अगेंस ब्रॉक लेस्नर सेथ रोलिंस समोजो रोमन रेंज और ब्रॉंस ट्रोमन हमें इन लोगों में से किसको नहीं चाहिए आप लोग आई बॉट कर सकते सेविन ओवेंस का उसमें नहीं होगा क्योंकि वह अभी चैम्पिन है तो फटा वड़ वोट करिये फॉर दिस ओसम मैंच तो थैंक यू सो मच दोस्तो यह था आज का एपिसोड आई होप आप सबी लोगों को मजा है मुझे कॉमेंट से बताना ना भूलिए आपका फेवरेट मोमेंट आज का आपका फेवरेट मूव एंड आई बटन पे वोट करिये नेक्स ताइम के लिए तो सब्सक्राइब कर शेर कर आपने दोस्तों के साथ मैं में रूंगा विथ मोर डबल डबली टू के 17 यूनिवर्स मोर तब तक के लिए बबाई